दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास Aadhar card है और Aadhar card से mobile number को जोड़े हैं या फिर Aadhar card के साथ mobile number link है या नहीं, आप पता करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप कंप्लीट देखेंगे। इस वीडियो के माध्यम से आसानी से आप पता कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, या फिर आप गूगल में जाकर लिखेंगे U I D I dot G O V dot in. लिखने के बाद दोस्तों आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आधार सर्विस। दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है और यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है वेरीफाई एन आधार नंबर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आधार नंबर और यहाँ पर कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड एंड वेरीफाइड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना डिटेल्स को अच्छे से डाल लेते हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा कोड में किसी भी प्रकार का दिक्कत हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको चेंज करने के लिए आ जाता है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों आप आसानी से यहाँ पर डाल लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम डाल लेते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर जो भी आपके Aadhar card के साथ mobile number link हुआ होगा यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से बड़ी आसानी से बता दिया जाएगा। यहाँ पर आपको आधार नंबर और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर आपको दोस्तों मेल फीमेल और यहाँ पर स्टेट, उसके बाद यहाँ पर mobile number. तो दोस्तों आप आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके Aadhar card में कौन सी मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है। अगर दोस्तों आपको नहीं जुड़ा होगा तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर की जगह कुछ नहीं शो करेगा। तो दोस्तों जाइए और अपने Aadhar card में घर बैठे पता कीजिए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देंगे। दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।